नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आर के क्लासेस में। आज बात करने वाले हैं ज्योग्राफी के बारे में। यह प्रश्न जो है हमारा तिरसठवीं बीपीएससी में पूछा गया है। प्रश्न देखिए क्या कहता है कि mention briefly the geological history of India with reference to era, system and associated landforms, rock and minerals with example. Bharat के भूवैज्ञानिक इतिहास का युग, तंत्र संबंधित भूस्वरूप, चट्टान और खनिजों के संदर्भ में उदाहरण सहित संक्षिप्त में उल्लेख करना है। विस्तार से इसमें चर्चा करेंगे, लेकिन शुरू करने से पहले आपको एक बात बताना चाहते हैं कि हमारा एक न्यू मेंस चैनल बना है, जो कि लिंक इसका डिस्क्रिप्शन में दिया है। यदि आपने उसे ज्वाइन नहीं किया तो उसे ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि आगे से इस तरह के जो भी वीडियोस होंगे उसी चैनल पर अपलोड किए जाएंगे। देखिए, नया चैनल बनाने का दो उद्देश्य था कि उसमें हम लोग केवल मेंस से रिलेटेड बात करें, दूसरा कि आजकल चैनल बहुत ज़्यादा ही हैक हो रहे हैं और ये काफ़ी छोटा चैनल है, आप सभी को पता है। तो अगर ये हैक हो जाता है तो हमारा संपर्क जो है उस चैनल के थ्रू बना रहे, इसलिए आप उसे ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। इस चैनल पर बहुत सारी वीडियोज़ जो है मेंस की अपलोड की जा चुकी है, जो कि आप लोगों ने देखा भी होगा। कई लोगों को वीडियो नहीं मिलता है तो सभी वीडियो सिलसिलेवार ढंग से इसमें आपको मिलेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना जो टॉपिक है। शुरू करने से पहले आप चैनल पर नए हैं तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो शेयर करिएगा। आते हैं प्रश्न के हम लोग जवाब पर, बात करेंगे भूमिका की। तो भारत के भूगर्भिक इतिहास के अध्ययन से यहाँ की प्राकृतिक विभागों में मिलने वाली विभिन्न चट्टानों का ज्ञान प्राप्त होता है। इस अध्ययन से पता चलता है कि भारत में प्राचीन काल से लेकर नवीनतम चट्टानें पाई जाती है। जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया द्वारा भारत के शैल समूह को चार प्रमुख वर्गों में बांटा गया है। ये देखिए कौन-कौन से वर्ग हैं: आर्कियन महाकल्प, पुराना महाकल्प, द्रविडियन और आर्यन महाकल्प। इसके भी सब टाइप हैं, उनको भी आगे देखेंगे। पहले बात करेंगे आर्कियन महाकल्प की। तो सबसे पहले इसके बारे में जानेंगे, इसकी उत्पत्ति कैसे हुई, इसका वितरण और इस चट्टान का आर्थिक महत्व क्या है। बात करें उत्पत्ति की तो कहता है कि इन चट्टानों का निर्माण 120 करोड़ वर्ष पूर्व तब हुआ जब पृथ्वी जो है ये बहुत ज़्यादा ठंडी हो गई थी। ये अत्यंत प्राचीन चट्टानें हैं। पृथ्वी की आंतरिक हलचलों के कारण इनमें काफ़ी रूपांतरण हुआ। इन चट्टानों में ग्रेनाइट, नीस, सिस्ट इत्यादि प्रमुख हैं और इसमें जीवाश्म का अभाव पाया जाता है। तो इस तरह से इनकी उत्पत्ति हुई कब? जब पृथ्वी बहुत ज़्यादा ठंडा हो चुका था और आंतरिक हलचलें उत्पन्न हुई, जिस कारण से इनमें रूपांतरण हुआ। बात करें इसके वितरण की तो देखिए इसका विस्तार, बात कर रहे हैं हम लोग आर्कियन की, तो इसका विस्तार कर्नाटक, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, उड़ीसा, झारखंड और बिहार के छोटा नागपुर पठार तथा राजस्थान के दक्षिण पूर्वी भाग में है आर्कियन का विस्तार। बिहार में आर्कियन क्रम का विस्तार जो आर्कियन चट्टाने हैं ये गया, मुंगेर और शेखपुरा से हमें मिलता है। आगे कहता है इसके आर्थिक महत्व के बारे में, तो देखिए आर्कियन चट्टानों में खनिज संसाधनों का भंडार पाया जाता है। इन चट्टानों से धात्विक, अधात्विक तथा दुर्लभ खनिजों के अलावा कई प्रकार के कीमती पत्थर भी प्राप्त होते हैं। चट्टानों से लौह अयस्क, तांबा, मैग्नीज, अभ्रक तथा भवन निर्माण की जो सामग्रियां होती है यह भी प्राप्त होती है। आर्कियन हो गया। बात करेंगे धारवाड़ की। इसके बारे में भी हम लोग जो है उत्पत्ति, वितरण, आर्थिक महत्व तीनों के बारे में बात करेंगे। बात करें उत्पत्ति की तो देखिए कहता है कि विद्वानों के अनुसार आर्कियन महाकल्प में भूपटल सिकुड़ने लगा। भूपटल जो है ये सिकुड़ने लगा, जिससे आरंभिक पर्वतों का निर्माण हुआ। कालांतर में अनच्छादनकारी शक्तियों के कारण ये चट्टानें अपरदित हुई तथा उस पदार्थ के निक्षेपण से अवसादी चट्टान का निर्माण हुआ। इसे धारवाड़ क्रम की चट्टान भी कहा जाता है। इनमें अत्यधिक रूपांतरण के कारण जीवाश्म का अभाव पाया जाता है। यह संभव है कि इन चट्टानों की उत्पत्ति के समय पृथ्वी पर जीवन जो है विकसित नहीं हुआ। बात करें इसके वितरण की तो कहता है कि धारवाड़ चट्टान मुख्य रूप से कर्नाटक के धारवाड़, बिल्लारी, शिमोगा में मिलता है। प्रायद्वीप में यह दक्षिण, दक्षिणी दक्कन में कर्नाटक के धारवाड़, मैसूर पेटी में जबलपुर के सासर श्रेणी, बालाघाट मध्य प्रदेश, चिपली श्रेणी, रीवा, हजारीबाग, गोंडाइट श्रेणी तथा विशाखापत्तनम में पाया जाता है। इन इन क्षेत्रों में इसका विस्तार है। धारवाड़ युग से ही अरावली श्रेणी का निर्माण प्राचीनतम वलित श्रेणी के रूप में हुआ था। प्रायद्वीप के बाहर धारवाड़ चट्टानें पश्चिमी हिमालय के लद्दाख, जास्कर, गढ़वाल तथा कुमाऊं की निचली घाटियों में, इसके अलावा हिमाचल प्रदेश के स्पीति घाटी में, कश्मीर के सिलखाला श्रेणी में, असम हिमालय के शिलोंग श्रेणी में पाया जाता है। आगे कहता है कि बिहार में धारवाड़ क्रम की चट्टानें मुंगेर, बिहार शरीफ, राजगीर, जमुई तथा बांका जिले में मिलती है। इस तरह से हमें इसका वितरण ध्यान रखना है। मैप यहाँ पर बना हुआ है, देख रहे हैं आप, ये बिहार का क्षेत्र, राजस्थान, कश्मीर घाटी, आर्थिक दृष्टि से धारवाड़ चट्टान अत्यधिक महत्वपूर्ण है। देश की प्रमुख धातुएं जैसे लोहा, सोना, मैंगनीज, तांबा, टंगस्टन, क्रोमियम, जस्ता इत्यादि जो है हमें इससे प्राप्त होता है। इसके अलावा अन्य महत्वपूर्ण खनिज जैसे इल्मेनाइट, सीसा, अभ्रक, संगमरमर ये सब भी हमें इससे मिलता है। बात करेंगे पुराना महाकल्प की। इसमें शामिल है कुड़प्पा क्रम की चट्टानें। देखिए इसकी उत्पत्ति की बात करें तो क्या कहता है कि इन चट्टानों का निर्माण धारवाड़ क्रम की चट्टानों से प्राप्त पदार्थों से हुआ है। इस निर्माण सामग्री में सैल, स्लेट, क्वार्टजाइट तथा चूना पत्थर की प्रधानता है। धारवाड़ युग की चट्टानें जलज क्रियाओं से अपरदित होकर समुद्र व निचली घाटी में निक्षेपित हो गई। कुड़प्पा क्रम की चट्टानें आंध्र प्रदेश के कुड़प्पा जिले में अर्धचंद्राकार रूप में विस्तृत है। इस स्थान के आधार पर इसका नाम कुड़प्पा पड़ा। यह चट्टान छत्तीसगढ़, महाराष्ट्र, राजस्थान, दिल्ली एवं मध्य हिमालय के कुछ एक क्षेत्रों में पाया जाता है। कुड़प्पा यहाँ पर आप देख रहे हैं अर्धचंद्राकार। धारवाड़ चट्टानों की तुलना में कुड़प्पा चट्टानों का आर्थिक महत्व कम है। कहीं कहीं पर लावा भित्तियां मिलती है जिसमें कि हीरे की प्राप्ति होने की संभावना होती है। छत्तीसगढ़ में इन चट्टानों से हमें लौह अयस्क प्राप्त होता है। मैंगनीज, कॉपर, कोबाल्ट, मार्बल, बलुआ पत्थर, लेड इत्यादि राजस्थान में कुड़प्पा चट्टानों से हमें प्राप्त होता है। बात करेंगे विंध्यन की। तो देखिए इसकी उत्पत्ति की बात करें तो क्या कहता है कि विंध्यन चट्टानों का निर्माण कुड़प्पा चट्टानों के अनाच्छादन तथा उसके ऊपर अवसादों के निक्षेप से हुआ है। वस्तुतः इसका नामांकन विंध्य की पहाड़ी के नाम पर हुआ है। इन चट्टानों के निर्माणकारी निक्षेप छिचले सागर में हुए। इन चट्टानों से प्राप्त होने वाले बलुआ पत्थरों से इसका हमें प्रमाण मिलता है। वितरण की बात करें तो देखिए विंध्यन चट्टान पश्चिमी क्षेत्र में राजस्थान के चित्तौड़गढ़ से लेकर के बिहार के सासाराम एवं रोहतास तक पाया जाता है। यह उत्तर में आगरा से दक्षिण में होशंगाबाद जो कि मध्य प्रदेश में है यहाँ तक फैला हुआ है। इसके अलावा कहीं कहीं यह छत्तीसगढ़, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश के कुरनूल जिले में भी फैला है। ऊपरी विंध्यन समूह की चट्टानें बिहार में औरंगाबाद, कैमूर, रोहतास जिले के डेहरी ऑन सोन तक पाया जाता है। इसके आर्थिक महत्व की बात करें तो कहता है कि विंध्यन चट्टानों में धात्विक खनिज का अभाव पाया जाता है, लेकिन इन चट्टानों से हमें भवन निर्माण हेतु अनेक सामग्रियां मिलती है और इसी के द्वारा सांची का सारनाथ स्तूप, फतेहपुर सीकरी, सिकंदरा के अनेक भवन, दिल्ली एवं आगरा का लाल किला, जामा मस्जिद आदि का निर्माण विंध्यन क्रम के चट्टानों से ही किया गया है। विंध्यन चट्टानों से बिहार में चूना पत्थर का एक प्रमुख स्रोत है ये, इसलिए यहाँ स्थानीय स्तर पर कच्चे माल आधारित सीमेंट उद्योग का विकास हुआ है बिहार में।
बात करेंगे द्रविडियन महाकल्प की, तो कहता है कि द्रविडियन चट्टानों का निर्माण प्रायद्वीपीय पठार में 30 से 55 करोड़ वर्ष पूर्व हुआ था और द्रविडियन कल्प की चट्टानों को निम्नलिखित वर्गों में बांटा गया है, जैसे कि कैम्ब्रियन चट्टान, ऑर्डोवेशियन चट्टान, सिलुरियन चट्टान, डेवोनियन चट्टान, कार्बोनिफेरस चट्टान। कैम्ब्रियन चट्टान जम्मू कश्मीर के बारामूला और हिमाचल प्रदेश के स्पीति घाटी से मिलता है। ऑर्डोवेशियन चट्टानें कश्मीर के लिदार घाटी तथा हिमाचल प्रदेश के पिन घाटी से हमें प्राप्त होता है। सिलुरियन युग की चट्टानें लिदार घाटी कश्मीर, लद्दाख के पेंगोंग से, हिमाचल प्रदेश के लाहुल एवं कुल्लू घाटी से तथा उत्तराखंड के कुमाऊं क्षेत्र से हमें ये मिलता है। कार्बोनिफेरस चट्टान कश्मीर, हिमाचल प्रदेश तथा पूर्वी हिमालय के क्षेत्रों में विस्तृत है। आर्यन महाकल्प की अगर बात करें तो इसमें है हमारा गोंडवाना समूह का चट्टान। भूवैज्ञानिकों के अनुसार इन चट्टानों का निर्माण ऊपरी कार्बोनिफेरस युग से लेकर के जुरासिक युग के मध्य हुआ। विंध्य की चट्टानों के बनने के बाद प्रायद्वीपीय पठार में विवर्तनिक क्रियाएं लंबे समय तक शांत रही। जब विंध्य का चट्टान बन गया था तो प्रायद्वीपीय पठार में जो है टेक्टोनिक्स घटनाएं जो है काफ़ी लंबे समय तक शांत रही। ऊपरी कार्बोनिफेरस युग में विश्वव्यापी हर्सिनियन हलचल के कारण जल एवं स्थल के वितरण में भारी परिवर्तन आया था और टेथिस सागर के उत्तर में स्थित अंगारा लैंड में काराकोरम, फिर कहता है क्युनलून शान तथा मध्य एशिया के अनेक पर्वतों का निर्माण हुआ। इस समय हिमयुग का भी जो है आविर्भाव हुआ था। हिम हिम नदीय एवं नदीय अपरदन के द्वारा घाटियों तथा झीलों के बेसिन में अवसादों का निक्षेपण शुरू हुआ। दलदली घाटियों में वनों का विस्तार हुआ। जैसे ये घाटी यहाँ पर जो है मिट्टी जमा हो गई और यहाँ पर वन उगे। दलदली घाटों में वनों का विस्तार हुआ। कालांतर में दलदल में ये वन दब गए। एक लंबे समय के पश्चात वनस्पतियों का रूपांतरण होने पर कोयले का निर्माण हुआ। वनस्पतियों के अलावा इन चट्टानों से मछलियां तथा रेंगने वाले जीवों के अवशेष भी हमें प्राप्त होते हैं। बात करें वितरण की तो प्रायद्वीपीय भारत में गोंडवाना चार मुख्य क्षेत्रों में फैला हुआ है: दामोदर घाटी, महानदी घाटी, गोदावरी वैनगंगा एवं वर्धा घाटी। कच्छ, काठियावाड़, पश्चिमी राजस्थान, गुंटूर, विजयवाड़ा, तिरुचिरापल्ली आदि के क्षेत्रों में यह फैला हुआ है। हिमालयी क्षेत्रों में गोंडवाना चट्टानों का वितरण जो है स्पष्ट नहीं है। ये चट्टानें कश्मीर, दार्जिलिंग, सिक्किम, असम के क्षेत्रों में इनका हल्का हल्का विस्तार है। बात करेंगे आर्थिक महत्व का तो कहता है गोंडवाना चट्टान कोयले के निक्षेप के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। भारत का अंठानवे प्रतिशत कोयला गोंडवाना चट्टान से हमें मिलता है। बलुआ पत्थर एवं लिग्नाइट भी इसमें पाया जाता है।
दक्कन ट्रैप की बात करेंगे तो क्रिस्टीशियस युग के अंत में प्रायद्वीपीय भारत के पश्चिम भाग में दरारी उद्गार के रूप में व्यापक रूप से ज्वालामुखीय क्रियाएं हुई, जिससे दक्कन के मुख्य पठार का निर्माण। दरारी उद्गार के रूप में जो है देखिए यहाँ पर दक्कन के मुख्य पठार का निर्माण हुआ। अंदर से जो लावा निकले इसमें मुख्य रूप से डोलेराइट लावा पाया जाता है। इसके क्षरण से ही जो है डोलेराइट के क्षरण से काली मिट्टी का निर्माण हुआ, जिसे रेगुर या कपासी मिट्टी भी कहते हैं। काली मिट्टी को स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है। दक्कन ट्रैप का विस्तार लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर तक है, जिसमें कि महाराष्ट्र, गुजरात के अधिकांश भाग तथा मध्य प्रदेश का दक्षिण पश्चिम भाग में यह जो पाया जाता है। बिहार, झारखंड तथा तमिलनाडु के छिटपुट क्षेत्रों में भी दक्कन ट्रैप की चट्टानें मिलती है। बात करेंगे दक्कन के आर्थिक महत्व की, तो दक्कन ट्रैप के चट्टानों का मुख्यतः भवन निर्माण व सड़क निर्माण में प्रयोग किया जाता है। इससे जो हमें वस्तुएं मिलती हैं इसका प्रयोग हम इन्हीं चीज़ों में करते हैं। इनमें मानिक एवं बॉक्साइट पाया जाता है। अब बात करेंगे टर्सरी चट्टान की, तो देखिए टर्सरी संरचना की चट्टानें बिहार के चंपारण तथा पूर्णिया जिले से प्राप्त होती है। जैसे कि बात करें टर्सरी में सोमेश्वर श्रेणी इससे संबंधित है। बिहार के पंचानवे प्रतिशत क्षेत्रफल में क्वाटनरी संरचना की चट्टानों का विस्तार है। वस्तुतः यह बिहार का मैदानी क्षेत्र है और यह जो है चट्टान अभी निर्माण के क्रम में ही फैला हुआ है। इस प्रकार उपरोक्त विवरण से स्पष्ट है कि भारत में चट्टानों का निर्माण विभिन्न महाकल्पों में हुआ तथा इनके वितरण तथा विषम विशेषताओं में भी भिन्नता पाई जाती है। ये सिक्सटी थ्री बीपीएससी में पूछा गया था, ट्वेंटी फाइव मार्क्स।